हेलो दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल Chaliye Jante hai india में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। कोरोना काल में खर्च और आमदनी की इक्वेशन पर नज़र रखना बहुत ज़रूरी है, तो आज की जो वीडियो होगी वो इसी पर होगी। यह जानना अच्छा होता है कि व्यक्ति को वही चीज़ खरीदनी चाहिए जिसकी उसे ज़रूरत है और विज्ञापनों से भ्रमित नहीं होना चाहिए, लेकिन खर्च पर नियंत्रण करने के लिए इच्छा शक्ति और अनुशासन की ज़रूरत होती है और ऐसा करना आसान बिल्कुल भी नहीं होता। एक का खर्च दूसरे को वेस्ट लगता है, तो इसके लिए कहाँ रुकना चाहिए, कितना अधिक बहुत अधिक है। एक व्यक्ति का खर्च किसी दूसरी व्यक्ति को बेकार क्यों लगता है? इस प्रश्न का उत्तर देने का अच्छा तरीका यह पूछना है कि क्या खर्च इतना बड़ा था जिससे हमें परेशानी हुई? आमदनी बढ़ने के साथ कितना खर्च, कितने खर्च से परेशानी होगी? इस प्रश्न का ईमानदारी से उत्तर देने की जरूरत है। कोई व्यक्ति अपनी बेटी के विवाह पर 10 करोड़ रुपए खर्च कर सकता है और तब भी उसकी संपत्ति में कोई कमी नहीं होगी। एक अन्य व्यक्ति अपने घर में समारोह के लिए कर्ज लेता है और लंबे समय तक उसकी किस्त चुकाता है। तो दोस्तों कमेंट करें कि इन दोनों स्थितियों में क्या दूसरा व्यक्ति गलत था। अब बात करेंगे अफोर्डेबिलिटी क्या है। अफोर्डेबिलिटी के प्रश्न का तब उत्तर मिलता है जब व्यक्ति यह पूछता है कि खर्च की भरपाई के लिए नई आमदनी कब तक मिलेगी। अगर एक परिवार की आमदनी पिचहत्तर हजार रुपये प्रति माह है और वह सालाना छुट्टी पर 4 लाख रुपए खर्च करता है तो इससे वित्तीय स्थिति कमजोर हो जाएगी। यह खर्च बहुत बड़ा है क्योंकि इसे पूरा करने में कई महीनों की आमदनी जाएगी। इतना बड़ा खर्च एक बार में करने के लिए बचत से रकम निकालनी होगी। एक स्तर पर खर्च के कुछ निर्णयों से मुश्किल होती है, हमें उस स्तर को जानना होगा। प्रत्येक खर्च एक न्यूनतम स्तर पर हो सकता है और बाद में बढ़ सकता है। मेरे ऑफिस के पास एक चाय वाला 10 रुपए में स्पेशल कटिंग चाय बनाता है, बहुत पसंद की जाती है। एक बड़े रेस्टोरेंट में खराब चाय के लिए 300 रुपये खर्च करने के बाद मैंने ये गलती नहीं दोहराने का इरादा किया था। एक नामी रेस्टोरेंट में महँगी चाय पीना स्टेटस की पहचान माना जाता है। एक अच्छी आमदनी वाले व्यक्ति के लिए पेड़ के नीचे खड़े होकर चाय पीना शायद अच्छा नहीं माना जाएगा, लेकिन मुझे कटिंग चाय पसंद है। खर्च के विकल्प पर नज़र रखें। इसी तरह के विकल्प खर्च के प्रत्येक निर्णय के लिए उपलब्ध हैं। एक साधारण सेकेंड हैंड कार या मार्केट में हाल ही में आई मॉडर्न डिजाइन वाली लग्जरी कार, एक छोटे परिवार के लिए वन रूम अपार्टमेंट या बेडरूम वाला पेंट हाउस।
ऐसी लिस्ट सभी खर्चों के लिए हो सकती है। बेसिक से महंगे तक हमारे पास विकल्प ही विकल्प होते हैं। अब विकल्पों पे विचार भी जरूरी है। हमें इन विकल्पों पर विचार कर यह पूछना चाहिए कि एक निर्णय लेने के लिए हम कहाँ हैं, हमारी स्थिति के अनुसार क्या अच्छा रहेगा, कौन सी चीज़ संपत्ति को नुकसान नहीं पहुंचाएगी और लंबी अवधि के लक्ष्यों को नुकसान नहीं होगा, हमारी ज़रूरत को कौन सा स्तर पूरा करेगा। हम बहुत सी चीज़ें खरीदना चाह सकते हैं, लेकिन हम अपनी आमदनी और वित्तीय स्थिति के अनुसार ही खर्च कर सकते हैं। महंगे आइटम पर खर्च करने से क्या होगा? इसे लाइफस्टाइल पर बहुत अधिक जोर देने वाले लोगों की कमजोरी के तौर पर देखा जाता है। अपनी आमदनी से अधिक खर्च करने से व्यक्ति को ऐसे स्तर पर खर्च करने की आदत लग सकती है जो उसकी वित्तीय स्थिति के लिए ठीक नहीं होता। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करिएगा। जय हिंद, जय भारत।